हम वास्तु क्या देख रहे हैं? मैंने बताया कि यदि किसी के पास वास्तु, देखो जो हम वास्तु सिखाते हैं लोशो ग्रिड से, numerology से वास्तु, एक हमारी vedic वास्तु है, इंडियन वास्तु, और एक हमारी लोशो ग्रिड वास्तु है, फेंगशुई वगैरह है। चार नंबर संपत्ति का कारक है, एक नंबर से करियर देखते हैं, दो नंबर से विवाह देखते हैं, तीन नंबर से विवाह देखते हैं, चार नंबर से परिवार देखते हैं, तीन नंबर से परिवार, चार नंबर से संपत्ति, पांच नंबर से सेहत, और छह नंबर से सहायक मित्र, और सात नंबर से संतान, आठ नंबर से शिक्षा, और नौ नंबर से यश। अगर हमारी लोशो ग्रिड के अंदर, हमारी डेट ऑफ बर्थ के अंदर चार नंबर किसी का मिस है तो उसके पास संपत्ति का अभाव होगा। देखिए एक सवाल आता है, एक व्यक्ति कहता है कि नहीं मेरे पास संपत्ति है और चार नंबर भी नहीं है। बहुत कॉमन क्वेश्चन दे रहा हूं, क्योंकि अक्सर ये सवाल अक्सर आते हैं, लोग पूछते हैं, तो मैं उसका जवाब आपको पहले ही दे देता हूं। अगर चार नंबर भी है और संपत्ति भी है तो आपकी संपत्ति कहीं ना कहीं ईश्वर की उससे कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो सकती है। ऐसी स्थिति में आप चार नंबर की रेमेडी करके चार नंबर को एक्टिवेट करो। इसके अंदर क्या दिखाई दे रहा है? साउथ ईस्ट। अगर किसी के पास चार नंबर नहीं है डेट ऑफ बर्थ के अंदर तो साउथ ईस्ट में समस्या है। अगर नौ नंबर नहीं है तो साउथ में समस्या है, और अगर दो नंबर नहीं है तो साउथ वेस्ट में समस्या है। अगर तीन नंबर नहीं है तो ईस्ट में समस्या है, और पांच नंबर नहीं है तो ब्रह्म स्थान में समस्या है। और सात नंबर है किसी के पास नहीं है, वेस्ट नॉर्थ में समस्या आएगी। अगर छह नंबर किसी के पास नहीं है तो नॉर्थ वेस्ट, और एक नंबर नहीं है तो नॉर्थ, और आठ नंबर नहीं है तो नॉर्थ ईस्ट में प्रॉब्लम आएगी। इस तरह से हमारा वास्तु दोष, अगर ये नंबरों का अभाव है हमारी डेट ऑफ बर्थ में, तो अपने डेट ऑफ बर्थ से अपना मूल्यांकन आप स्वयं कर सकते हैं। देखिए यन और यांग, देखिए बहुत गहरी जो ये ज्योतिषी हम जादूगरी समझ रहे हैं, जादूगरी नहीं है, जीवन को जीने के तरीके को सिखाती है, मोटिवेशन करती है। यन और यांग ब्रह्मांड की दो विरोधी शक्ति हैं, लेकिन एक के बिना दूसरी का अस्तित्व नहीं है। जैसे स्त्री और पुरुष, स्त्री के बिना पुरुष अधूरा है, पुरुष के बिना स्त्री। और दुख और सुख, अगर दुख है तो सुख है, और सुख है तो दुख है। दिन और रात, अगर रात है तो दिन है, और दिन है तो रात है। धूप और छांव, यन और यांग की सही संतुलन, यन और यांग का मतलब है सही संतुलन का होना वास्तु दोष से मुक्ति है।
संतुलन ही अच्छी फेंगशुई है। जैसे पानी हमारे लिए अमृत के समान है, लेकिन जब वो बाढ़ का काम करता है तो भयंकर रूप ले लेता है और मौत आती है, वो एक हथियार बन जाता है, सब कुछ ही तबाह कर देता है। उदाहरण के लिए अगर आपकी दीवार का रंग गहरा है तो आपको अपना फर्नीचर का रंग हल्का होना चाहिए, इससे यन और यांग का संतुलन बन जाता है। तो बैलेंस बनाने के लिए पृथ्वी ने हर चीज को सिस्टम बनाया है, हमें उन सिस्टमों को समझना है। वास्तु कौन सा, मैं रंग बताता हूं। South east, south, south west हमारे होती हैं, ऊपर से साउथ ईस्ट होती हैं। साउथ ईस्ट चार नंबर वुड एलिमेंट, आपको चार नंबर में वुड एलिमेंट रखेंगे तो आपकी प्रोग्रेस, अगर किसी के पास चार नंबर नहीं है, रेमेडी भी बता रहा हूं इसके साथ साथ ही, अगर आपको लोशो ग्रिड में, ग्रिड के अंदर चार नंबर मिस है तो वहां वुड एलिमेंट को स्थापित करें। तीन नंबर मिस है तो वुड एलिमेंट। ऐसे व्यक्ति को अपने उसमें रुद्राक्ष की माला डालनी चाहिए, और भी कुछ ना हो एक माचिस की तिल्ली रख ले अपने साथ, वुड एलिमेंट होना चाहिए। अब फायर एलिमेंट, फायर एलिमेंट क्या है? आग। हमेशा ऐसे व्यक्ति को नौ नंबर मिस होने पे लाल रंग अपने पास रखना चाहिए। अर्थ एलिमेंट दो नंबर, अर्थ क्या है? मिट्टी। मिट्टी से जुड़ के रहना चाहिए जिसका दो नंबर मिस है, मिट्टी पे पैदल चलना चाहिए। आपने देखा होगा नेचुरोपैथी वाले के पास जाके दो नंबर वो मिट्टी का लेप करवाया अपने ऊपर, मिट्टी के जितने करीब रहेगा उसकी एनर्जी उसकी अपने आप ठीक होती चली जाएगी, उसका स्वास्थ्य ठीक हो जाएगा। आठ पांच दो नंबर किसी का नहीं है, उसे बीमारी है तो उसे कहिए कि मिट्टी का लेप करवा अपने ऊपर, मिट्टी में खेल, उसकी रेमेडी हो जाएगी। तीन नंबर मिस है तो वुड एलिमेंट रखकर स्थापित कीजिए। पांच अर्थ और सात मेटल। अगर किसी के पास सात नंबर मिस है तो उसे मेटल, इसमें चांदी का कड़ा अपने हाथ में डालना चाहिए, सिल्वर कलर की घड़ी बांधनी चाहिए। छह नंबर किसी का मिस है उसे गोल्डन कलर की चैन पहननी चाहिए, चैन। और एक नंबर मिस है तो वाटर, जैसे आठ नंबर अर्थ एलिमेंट है। तो इस सब की रिसर्च आप स्वयं खोजें तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। एक नंबर वाटर का, दो पांच आठ नंबर अर्थ के, तीन चार वुड के, छह सात मेटल के, नौ नंबर फायर का। अब इनके रंग देखिए, चार नंबर ग्रीन कलर सकता है, नौ नंबर पर्पल होता है, दो नंबर ब्लैक होता है, तीन नंबर ग्रीन होता है, पांच नंबर येलो होता है, सात नंबर रेड होता है, आठ नंबर व्हाइट होता है और एक नंबर ब्लू पर्पल होता है और छह नंबर व्हाइट होता है।
इस तरह से हम इनको देखते हैं। अगर किसी दिशा में इनके विपरीत कलर लगाते हैं, इनके शत्रु कलर लगाते हैं, तो उसके अंदर वास्तु दोष की बनने की संभावना बनती चली जाती है। अब वास्तु क्या है? देखिए, वास्तु हिंदुस्तान में वास्तु संस्कृत का शब्द है, जिसका अर्थ है आवास अथवा निवास। कारण वास्तु शास्त्र भवन निर्माण से बनाया गया है। यह एक कला है जिस जिसमें क्या कहां पर है या कौन सी चीज कहां पे रखनी है। जैसे रसोई अग्निकोण में, बोरिंग ईशान में, ब्रह्म स्थान में साफ सुथरा होना चाहिए। साफ शब्दों में कहा जाए, वो भवन निर्माण में विज्ञान के वास्तु शास्त्र के स्थान को सही स्थान पर रखना फेंगशुई भी कहते हैं, वास्तु भी कहते हैं। वास्तु की पूरी जानकारी मुश्किल से अपना घर बनाया जाता है, लेकिन हर व्यक्ति जीवन में एक ही बार अपना घर बनाता है, लेकिन वास्तु की पूरी जानकारी न होने के कारण उस घर को अपनी सुविधा के अनुसार बना लेता है, क्योंकि वास्तु नियम के अनुसार नहीं होता। जब भी कोई घर वास्तु के नियम के खिलाफ बनता है तो उस घर में नेगेटिव एनर्जी फैलती है, जिसकी क्योंकि जो हवा का स्थान है वो नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से हम टेंशन में रहते हैं, घर में बीमार का वास होता है, हमें बिजनेस में हानि होती है, पैसों में बरकत नहीं होती। हमारी राय है सभी के लिए, जब भी आप अपना घर बनाएं तो वास्तु के अनुसार बनाएं। अगर आपका घर पुराना या वास्तु के नियम के अनुसार नहीं बना तो आप उसे रेमेडी वास्तु के जरिए ठीक करवाएं। मान लो आप अपना घर बना लिया, बाद में आपको पता चलता है इसमें बहुत वास्तु दोष है, तो आप क्या करेंगे? ना तो उसे आप तोड़ सकते क्योंकि इतना पैसा नहीं, इससे बहुत वास्तु दोष है, ना तो आप तोड़ सकते और ना उसे आप छोड़ सकते, ये क्योंकि बहुत मुश्किल से कर्जा लेके बनाया है। लेकिन मित्र रिश्तेदार की मदद लेकर फिर आपके पास दो ही रास्ते हैं, या तो तोड़ो या नहीं तो सारी जिंदगी भुगतो। तो आप मेरे अगर ऐसी कभी कोई समस्या है तो आप मेरे से फोन के द्वारा या वैसे बात करके आपसे ठीक बंद कर। अच्छा, आपकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहता हूँ, बहुत बारिश हो रही है, आप उस बारिश को नहीं रोक सकते, कोई नहीं रोक सकता, लेकिन हम छाता लेकर उस बारिश से भीगने से बच सकते। जब वास्तु दोष होगा तो नेगेटिव एनर्जी बहुत अधिक मात्रा में होगी, जिसकी वजह से हम नेगेटिव वातावरण में रहते हैं और हमारा नुकसान में नुकसान होता है, मन में नेगेटिव होता है। मैं क्या करूं, कोई जादू नहीं कर, कर रहा। जहां जहां पे नेगेटिव एनर्जी फैलती है वहां ऐसे क्यूरियस लगाएं जिससे नेगेटिव एनर्जी, एनर्जी समाप्त होती जाए और पॉजिटिव एनर्जी रिलीव होती है। वही घर आपका वास्तु के अनुसार कार्य करेंगे, वही घर जो आपका नरक था वही स्वर्ग बन जाएगा। आपको वास्तु के अनुसार कार्य कर जबरन लाभ मिलेगा। यह जरूरी है कि आपको सामान लगवाने से किसी शख्स के लगा रहे तो नब्बे प्रतिशत सामान आपको मार्केट से मिल सकता है और अच्छे सामान को लगवाने का प्रयास करें, ऐसा ना हो कि कहीं ना कहीं कोई गलत चीज आपको मिल जाए।
नेगेटिव ऊर्जा दिखाई दे। मान लो आप बहुत ज्यादा परेशान हो, बुरी तरह से टेंशन के हो, हम आपको मंदिर या धार्मिक स्थान में भेज देते हैं तो आपको वहां जाकर सब कुछ भूल जाते हैं। कारण ये नहीं कि वहां पर भगवान है, कारण यह है कि वहां पे भजन कीर्तन घंटे बजते हैं, जिसके वजह से वहां पे पॉजिटिव ऊर्जा की उत्पत्ति होती है। वहां कोई भगवान नहीं है, लेकिन मंदिर में जाके आपको कितनी शांति मिलती है। अब मान लो आप बहुत अच्छे हैं, अच्छे मानसिक स्थिति में हैं, आपको किसी हॉस्पिटल का मुआयना करने के लिए भेज दिया जाए और वहां जाके आप देखते हैं किसी के गोली लगी है, किसी का ऑपरेशन हो रहा है, किसी का बच्चा मर गया है, कहीं रोआ राहत हो रही है, तो वहां पे आपकी एनर्जी का लेवल क्या हो जाएगा? कोई बहुत परेशान है जिसकी वजह से नेगेटिव एनर्जी फैल रही है, वहां जाकर आपकी स्थिति क्या हो जाएगी? भगवान शब्द का अर्थ है भगवान। भय मीन्स मैं मीन्स माता, और गै मीन्स गगन, और वे मीन्स पत्नी, आ मीन्स बेटी, ने मीन्स बेटा। पृथ्वी, माता पृथ्वी है, भूमि माँ, स्पेस आकाश गगन पिता, एयर वायु पत्नी, फायर अग्नि अग्नि बेटा, जल नीर बेटी वाटर। पांच तत्वों के रिश्ते को हम भगवान कहते हैं। ये जो पांच तत्व हैं इसके रिश्ते को हम भगवान कहते हैं। अगर ये सही ढंग से इनका घर में पालन होता है तो वो घर स्वर्ग होता है या नरक होता है। इन पांच तत्वों का, इन पांच तत्वों का संबंध ग्रहों से कैसे है, क्या आप जानती हो? देखिए, ग्रहों का संबंध, सूर्य पिता का कारक है, चंद्रमा माता का कारक है, mangal भाई दोस्त का कारक है, बुध बहन बेटी का कारक है, बृहस्पति संतान गुरु समान पिता, शुक्र पति पत्नी दाम्पत्य जीवन, shani अपने अधीन लोग। बहत्तर परसेंट हमारे शरीर के अंदर वाटर है और बारह परसेंट अर्थ एलिमेंट है, छह परसेंट एयर है और चार परसेंट फायर है और छह परसेंट अदर्स है, जिससे सेवन परसेंट हमारा ये वास्तु दोष की पूर्ति होती है। अब हमारे इसके पंच तत्व होते हैं। पंच तत्व में पानी, पृथ्वी, लकड़ी, धातु, ये सब होती है, ठीक है, और अग्नि, ये पांच तत्व। बारह राशियों के तत्व हैं। अग्नि मेष सिंह धनु, पृथ्वी वृष कन्या मकर, वायु मिथुन तुला कुंभ और जल कर्क वृष मीन, ये बारह राशि है। एक नंबर जीवन या, यापन के अनुसार अगर किसी का मिस है तो उत्तर दिशा जल तत्व योजना बनाने का, का उत्तर दिशा में जल का निर्माण करें, जल के पोस्टर लगाएं।
पृथ्वी तत्व निर्धारित पश्चिम दिशा कार्य शुरू करने की क्षमता में को निर्देश करती है। दो नंबर पृथ्वी तत्व है, दक्षिण पश्चिम दिशा का कार्य शुरू करने की क्षमता। तीन नंबर पारिवारिक संबंध, आत्मविश्वास, स्वास्थ्य, काश तत्व पूर्व दिशा में विकास का निर्देश करता है। चार नंबर संचित धन दक्षिण पूर्व दिशा काश तत्व को विकास को निर्देश करता है। पांच नंबर मध्य भाग पृथ्वी तत्व की योजना बनाने की क्षमता को निर्देश करता है। छह नंबर सलाहकार, सहायक लोग, मित्रगण, धातु तत्व उत्तर पश्चिम दिशा विदेश के साथ सुविधा एवं नवीन अवसरों को निर्देश करता है। सात नंबर मानसिक शांति, संतान, रचनात्मक धातु तत्व एवं पश्चिम दिशा को निर्देश करता है। आठ नंबर ज्ञान, शिक्षा, समन शक्ति उत्तर पूर्व दिशा को तप करता है। और नौ नंबर प्रमाणिक प्रसिद्ध शक्ति अग्नि तत्व और दक्षिण दिशा का निर्देश करता है। अब मैंने अंक तत्व दिशा संबंध भी बताया, अंक तत्वों का कौन कौन सी दिशाओं से क्या संबंध। अगर दो नंबर मिस है तो चंद्रमा मन से संबंधित बीमारी व्यक्ति को पाई जाए। अगर तीन नंबर मिस है तो लीवर से संबंधित बीमारी पाई जाएगी। अगर चार नंबर मिस है तो रीढ़ की हड्डी से संबंधित समस्या पाई जाएगी।